हेलो गाइज वर्कम राक्तोमा चानल तो क्या खाले सकते हैं अपका दोस्वास्थियां और लेकर आया हूं आपके लिए काफे टाइम बाद कर्यार मोट सीरीज में एक वाद नए एपिसों तो चलिए शुरू करते हैं तो दाइस बताना चाहता हूं कि इसने दिन चे एक वीडियो नहीं है उसकर इजन यह था कि हमें डाउन्जों कीज़े तो और जल्दी हम स्ट्रीम पे लाने वाले हैं और वह नई गेम सिखने के लिए मैंने पूरा टाइम लिया ऐसा उसके वाज़े से मैं वीडियो नहीं ला तो अप्राइस देन मैं जो मैं सोब्सक्राइबर फॉर भी नहीं बताव आप लोगे को और आज विचुद सब्सक्राइबर गोल आपको दिक्राइबर वन फार टीक्राइब में पर नहीं कर पाया पर सबस्वरीजन पानि आपको प्रब्लम क्या हो भीुश्टाइब की टि भी तो पतानी क्या प्रब्लम है क्या तारा है जिसके वज़ेसे यह प्रब्लम होई जारी है जेकिन मैं कंटेनी मेरी मैनाच करते रहूंगा मैं मैंनग करने में फोड़ा भी कब नहीं चोड़ोंगा देखके कब तब उजे इसमें सक्सेस मिलता है अगर आपको मेरा कॉंटेंट अच्छा लगता है अगर आपको वीडियो अच्छा लगते पसंद आते तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और आपने दोश्कों के साथ में कमेंट करते जाए ज़रूर की वीडियो जैसे लग रही है कि अगर तो मुझे पता चलेगा आप लोग वीडियो अच्छा लग रहा या नहीं लग रहा है उससाब से मैं उससाब से चेंज कर सकता हूं मेरे वीडियो में जो भी चेंज रिक्वाइड और अगर आपको वीडियो पसंद ज्यारे कमेंट कर दो आप कमेंट बाता सकते कि आपको पहले भी बताता है जहां पर केम चैंज हो गई हो किसी मुझेंट है या कोई अच्छी पार्टनर्शिप को ब्रेक किया हो वो मुझेंट आप बना सकते हैं आपके इसाब से आप डिसाइड कर सकते आपके लिए मुमेंट आप देडियो मेरे तो मिलता है या नहीं को सिश्टर हो गई कुछ अच्छा मुमेंट मिल जाए या या गोडशाओ ये गाफ पर इस प्लोइट करने वाले है यह लग मुझे पता थाजर सही में स्विंग डालने के ट्राइग दरूंगा तो मुझे यह गाफ पो क्लोज करना पड़ेगा कहां क्लोज करना पड़ेग अधाइड में वाग का पलो जाए यह अनक्राइड में यह अनक्राइड का किस्मत है यार मेरी सदेली कि अच्छलिए अब कितने का ट्रेल बचा अपने पस इलेड तो बनाई दियोगी उन्हें डेफिनेटली अच्छा हम लोग पांचरें से लीड करें हो भई ये तो गजब हो गया, पांच रन बचा लिए हमने हमारे टीम के लिए, मेरको बोलते हुए भी आसी आ रही है, पांच रन के लिड में लिए, ये अरली कैसे मारा बे, ये कैसे अरली हुआ, समझा नहीं मेरको, तो अब थोड़ा डिफिकल्टी बढ़ने वाला है, पिछ में, और हमने फर्स बाउंडरी मार ली है, हमारी, आफ्टमाक विट बाउंडरी, और जो हमारा रिचुवल होता है, वेर ड्राइब वन दॉफ साइड, वो भी पूरा हो चुका है, इस ववर में, भाई, क्या स्विंग करवार है, बॉल को, जब परदस, मेरे टाइमिंग की मौज हो चुकी है, पूरी तरीके से, काफेट जिनों से गेम खेलिनी है, मैंने, दूसरी गेम खेलने के चक्कर में, मैं ये गेम को पूरा हाथ लगाना ही भूल गया था, बढ़िया शॉट, अच चुक है, फिर से बॉलिंग करने आपर, और आते ही, स्वेर रिजन पर, बाउन्डरी पर मिच जाएगी बॉल ऑफसाइड पर, जोड़ा आरम से खेलना पड़ेगा, टाइमिंग की मौज हो चुकी, पूरी तरीके से, गुड टाइमिंग पर बाउन्डरी हा मिलें, लेकिन आइडियल टाइमिंग देखिए, मेरे पूरे बाटिंग में, तो, चुक चुक शॉट, कड़क शॉट, फुल टास डालोगे तो नहीं चोड़ूंगा, एसाब कि बॉल का डर लगता है बाई कभी अंदर आजाए बहर जाएगा तो तो टेंशन नहीं लेकिन अंदर आगया तो शॉट स्ट्रेट शॉट लगाया हमने और बाउंटरी मिले एक और टॉट शॉट लेट टाइमिंग लेकिन चलेगा जोरन मिल जाएंगे इजी ली तो नहीं मिले मुझे किरना पड़ा फिर पिर गुट शॉट इस बर अर्ली टाइमिंग लेकिन बाउंटरी फिर भी मिल जाएंगे इसीली लीड हो चुका है फॉर्टी नाइन ग्रंज का भी गुट शॉट बढ़िया गैप मिल और गैप निकाल के मारा है हावे में उठा के यह मेरी गेम है ज्यादा डिफेंस करने जाता हूँ तो मैं आउट हो जाता हूँ इससे अच्छा में डिफेंस करूंगा ही नहीं मुझे पता था इसका बॉलिंग लाइन स्ट्रेट होने वाला है जब यह लोग फिल्डर निकाल देते तभी लोग स्ट्रेट लाइन पर बॉलिंग करते पागल देश बाग जा बेटी बाज गया बाई डायरेक्टित लगता तो करियर काता मुझा तो तो तीन रन मिले तीन रन के साथ हम लोग की गेम आगे बढ़ते हुए यहां पर और गुट शॉट थपड़ शॉट मारा है और बाउंडरी थपड़ शॉट के साथ में मिलते हुए एक और तो उसके बाट बॉलिंग आउटिंग कुछ ज्यादा अच्छी नहीं रही मेरे लिए दो विक्टे मैंने ली स्टार्टिंग में यहां से आउट नहीं मिलने वाला बैटी यहां से तो चाहिए उतना रोले आउट नहीं मिलेगा यहां से आउट नहीं मिलेगा रे इतनी बार बोलू यहां से आउट नहीं मिलता है अब शॉड बाइटा ना शाइस है वो तो नहीं होगा दो रन मिल जाएगा इसलिए दो रन 46 पर पॉच्चे हमारी स्पोर अभी दो रन के साथ गुड शॉट क्या है बाउंडरी जाएगी नहीं गई दो रन तो मिल जाएंगे इसलिए आइधिंग मिल गए 48 पर पॉचा उसी दो रन के साथ अपना स्पोर और यसी शॉट के साथ हाफ सेंचुरी पूरे होते हुए हमारी इस हाफ सेंचुरी की रिक्वार्मेंट और सबी जगे पे रन मारे हुए थे और वरुन एरॉन साहब आ चुके है बॉलिंग करने और चले जा चुके है हमें कहा गया है कि हम रिफ अनुकुल रॉय कोई खेलेंगे ओ भाई येस एंड नाव वडिया शॉट नाई ओ भाई कि साला स्टार्ट इतना स्लो करता कि क्या बोलने का सूर्य कुमारी आताव आ चुके रोईट शर्मा को आउट करवा दिया हमने अब नहीं बैटा आब वो गलती नहीं करूंगा अब तो यह लाइन डाले और पीछे फिल्डर नहीं रखे तो स्टेविटी मारेगा एक और बांबरी के साथ आगे बढ़ते हुआ अब बॉल ऑफसाइड के बाहर आने वाले ही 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 एंटिसेपेशन बोलते की नहीं अच्छा कट कर दिया उस बॉल को दा फ्लेवर ऑफिरेंदर सेबाग ओन देट शॉट कुद बहुत बढ़िया शॉट खेला उन जाब कर और वर तरोके रंस मिलते हुए यह अ पर हम आच रंप मिलेंगे चारेक देटे बॉलिंग वहां पे फिल्टर रखा ही है मैंने चान बुचके टारगेट इस 311 तक टारगेट हमको उनको चेज करने से रोकना है और यार बच गया कर दिया सीधे हाथ में अबे क्या करते हो यार तुम लोग हरकते कीपर तू गया बहले किसी और कीपर रखोंगा तो को कीपर ने रखोंगा तेरी हरकतों से बाज ने आ रहा तो तेरी हरकतों से तुम बाज ने आ रहा तेरो को मैं भार ही रखोंगे तने जा तेरा करियर खत्म मुंबाहिदा किसी और को कीपर बना लुगा मैं और फाल्तु की विकेट फाल्तु के ओवर्ट प्रमत कर बेटा तेरप भी निकाल लुँग कर बोलेंग जहां मेड़न ओवर प्रमत कर दो ना चेता हूं वाँ चार रन फाल्तु के गए तो अब फाल्तु चार रन दे दिया हमने जाना चीह तर लेकिन कोई रन ने मिलेगा इंस्विंगर भी ट्राइ करके देखते अभी पैरो पे नहीं भाई पैरो पे इंस्विंगर कोई मतलब नहीं ये प्रो करने की क्या जरू होते बे आप स्टम के बाहर इंस्विंगर होना चीह तो मतलब है वह बॉलिंग बढ़िया बॉलिंग हो रही है आपर रहे क्यों थो किये जा रहे हो तुम लोग हाथ में पकड़ के रहो ना बाबा बाब येस वर्स्ट विकेट इस डाउन उतकर्स्ट सेंग नाम था कह इस था इशान केशन दा कैटन ओफ जार्खन टीम आउट पर नॉट बॉलिंग भाई बॉलिंग फिर एक बार हम ही बनें विकेट टेकर और तमाचा है उन कैटन लोगों के लिए जिन्होंने आमें न्यू बॉल बॉलर नहीं समझा तक यह यार क्योंकि न्यू बॉल बॉलिंग में हमने दोनों बार एक प्रूफ की आए कि हम विकेट ले सकते हैं विट न्यू बॉल यह विकेट मिल जाती तो बढ़िया हो जाता है यह चांस हुज निक प्रूफ काचिए नहीं की बाउंडरी एज का चॉक्प लाश्पोल अग्योवर और बाउंडरी नहीं दो रन हाँ दो रन मिल जाएंगे इस लोग के साथ हमारा स्पेल बोलिंग विए अधि प्रीवियस पॉल आउज दाट यह आउट क्यों नहीं देता है मेरे को समझ में नहीं आता है आउस दाट निक्टिक बिग पील ए थ्रोग मत करना भाई सान पट्टी तो अच्छे यॉर्कर बॉल्च के बाद अब एक ज़रूँ थे और क्या ही क्या ही विकेट मिलिये भाई तो यॉर्कर बॉल डाले और उसके बाद मैंने उसको सेट अप करना के बाद एक प्रॉपर बॉल डाल दिया जो की गुडलेंद बॉल था और एक विकेट मिल दी मेडन विकेट के साथ यहां पर पांच विकेट गिर चुकी है अब बारी है अंदर आने की पूरी तरीके से तो यॉर्क पुल ओफ दिग डाइव तो सेव संसर्टन रंस डिदिट वर्ल डिद टीपर टैच एट ओवर के समापती एक और मेडन के साथ दो विक्टेम ने परले इनिंग मेली दो विक्टेम ने दूसरे इनिंग में भी ले चुके अब तक इसको वरी सही फासाने को देखता हूं मैं बाहर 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 फिर उचनक से दो बल अंदर वाई बहुराग बहुराग बॉलिंग बहुराग बॉल ना व्य क्या हो गया भी फेलना लाला यह कैसे मिश हो गया है यह कैसे मिश हो गया मुझे समझा नहीं बॉल क्या बे कोई नहीं है यार अर्जुन टैंडूल करका मेरे एंस है टैंडूल करने लिखे आहां खटम यही चाहिए था मुझे इस मैच में मिलते हुए एक जीट और हमारे 66 सुर्या को हमारे आदव के 82 और हमारे 85 और सुर्या को हमारे आदव के 56 काम आए अलॉंग विच चार विक्ते हैं हमारे पूरा इनिंग से मिला के प्लेयर आउं तमैच हम लोग बनें मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के लिए से यो नारा